नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। सुशांत सिंह राजपूत की मौत के लिए जितने भी लोग जिम्मेदार हैं वो सारे गुनहगार अब एक एक करके बेनकाब होते चले जा रहे हैं, क्योंकि इनकी गर्दन पे तीन तीन एजेंसियों की तलवार लटक रही है। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट है, दूसरी तरफ Enforcement Directorate है और इसके ऊपर चल रहा है सीबीआई का डंडा। सीबीआई में क्या हो रहा है, ईडी क्या कर रही है और सुप्रीम कोर्ट में क्या चल रहा है, ये तो मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन इस केस में आज एक विस्फोटक खुलासा हुआ। पता यह चला है कि Rhea Chakraborty, जो इस केस के सबसे जिम्मेदार पुलिस अधिकारी, मुंबई का टॉप कॉप, उसके संपर्क में थी। जो कॉल रिकॉर्ड्स बता रहे हैं उसमें मालूम चल रहा है कि इन सारी घटनाओं के बाद पुलिस के इस वरिष्ठ अधिकारी के साथ Rhea Chakraborty की पांच-पांच बार बातचीत हुई है। दो फोन कॉल्स रिया की तरफ से किए गए, दो फोन कॉल उस आईपीएस अधिकारी की तरफ से आया और एक एसएमएस हुआ है। लेकिन ये तो फोन कॉल के डिटेल्स हैं, लेकिन इन लोगों के बीच व्हाट्सएप पे या किसी और भी दूसरे प्लेटफॉर्म के जरिए कितनी बातचीत हुई है, ये हकीकत अभी तक छिपी हुई है। लेकिन वो नाम सामने आ गया है। वो पुलिस अधिकारी का नाम है अभिषेक त्रिमुखे, जो डीसीपी है। और तो और कुछ दिन पहले मुंबई पुलिस के कमिश्नर ने बताया था कि इस पूरे मामले को ये अभिषेक त्रिमुखे ही इस पूरे मसले को डील कर रहे हैं और जो मेन अभियुक्त है उसके साथ चोरी चोरी चुपके चुपके ये लोग बातचीत कर रहे थे। क्या बातचीत हो रही थी, कैसे बचाया जा रहा था ये शख्स? अब तक जैसे ही यह खबर आई है, इस शख्स को इस केस से बाहर क्यों नहीं निकाला गया और इसके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं हुई, ये महाराष्ट्र की सरकार से अब पूछा जाएगा। खैर, महाराष्ट्र की सरकार से तो कोई उम्मीद नहीं है, लेकिन ये शर्तिया कहा जा सकता है कि सीबीआई का जब डंडा चलेगा तो सबसे पहली चोट इस पुलिस अधिकारी को लगने वाली है, क्योंकि ये प्रोटोकॉल के बिल्कुल ही खिलाफ है कि आप किसी अभियुक्त के साथ इस तरह से ताल्लुकात रखें। और भी कई सारे खुलासे हो रहे हैं।
Rhea Chakraborty की फोन कॉल डिटेल से कई सारे खुलासे हो रहे हैं और कई सारे नाम सामने आ रहे हैं। एक एक करके ये सारे लोग बेनकाब होने वाले हैं। पता ये चल रहा है कि इस दौरान Rhea Chakraborty ने 16 बार महेश भट्ट से बात की। ये महेश भट्ट वही है जिसने सबसे पहले उस तरह की थ्योरी फ्लोट की थी कि सुशांत सिंह राजपूत एक मानसिक रोगी है, बाइपोलर डिसऑर्डर है सुशांत को, और इसलिए ये जो नाम सामने आ रहे हैं, मैं आपको एक बात और बता दूं, धीरे-धीरे वो सारे नाम सामने आएंगे। ये जो बॉलीवुड गैंग, बहुत सारे महाराष्ट्र सरकार में जुड़े मंत्री, बहुत सारे नेता, ये सारे लोग एक स्ट्रगलर, एक ऐसी हीरोइन जिसको ज़्यादा काम भी नहीं मिल रहा है, उसके साथ इनके रिश्ते, इनके ताल्लुकात कैसे हैं, इसका जब खुलासा होगा ये अपना चेहरा दुनिया को दिखाने लायक नहीं बचेंगे। लेकिन मुंबई में Enforcement Directorate ने, ईडी ने आज अपना काम शुरू किया और वो भी इस तरीके से कि Rhea Chakraborty के होश उड़ गए। कल हमने Capital TV में आपको जानकारी दी थी कि Rhea Chakraborty के वकील, वही वकील जो सलमान खान के वकील हैं, संजय दत्त के वकील हैं, उन्होंने शायद ये सजेशन दिया होगा कि वो ईडी की पूछताछ में अपीयर ना करे। मतलब ये जो ईडी की तरफ से Rhea Chakraborty को नोटिस दी गई थी उसे वो नज़रअंदाज कर दे। और आज सवेरे यही खबर आई कि ईडी में Rhea Chakraborty ने एक पिटिशन लगाई, ये गुजारिश की कि वो इस जांच में नहीं आ सकती है, वो तब तक नहीं आएगी जब तक Supreme court में इस केस का फैसला नहीं हो जाता है। और जैसा कि हमने कल बताया था कि ईडी के पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं होगा कि ईडी फौरन कोर्ट जाए और इसकी गिरफ्तारी का वारंट इशू करा ले। और ईडी ने साफ-साफ Rhea Chakraborty के वकील को कह दिया कि अगर आज आप अपीयर नहीं होगे तो Rhea Chakraborty को हम गिरफ्तार करने के लिए अपना कदम आगे बढ़ा देंगे। फिर आप मत कहना कि हमें Supreme court में केस चल रहा है और ईडी जबरदस्ती Rhea Chakraborty को गिरफ्तार कर ले गई। और जैसे ही ईडी की तरफ से ये बयान, ये बात Rhea Chakraborty के वकीलों को बताया गया, एक घंटे के अंदर Rhea Chakraborty ईडी के दफ्तर के दरवाजे पे खड़ी थी। अंदर वो गई, साथ ही साथ उसके फादर, उसके भाई और जो तमाम लोग जो इसमें अभियुक्त हैं, सबको ईडी ने बुलाया और शुरुआती दो घंटे तक सबसे अलग-अलग पूछताछ की गई। हमारे पास कुछ डिटेल्स है कि ईडी ने Rhea Chakraborty से क्या-क्या बातचीत की, कई सारे सवाल पूछे, जिसमें यह भी पूछा कैसे जानती हो, क्या रिश्ता है, किस तरह का रिश्ता है। लेकिन इसमें सबसे अहम बात जो ईडी ने उनसे पूछा है वो ये कि आपने जो अब तक इनकम टैक्स रिटर्न भरा है वो 14 लाख से 17 लाख एनुअल इनकम का है, तो ये बताएं कि कैसे आपने मुंबई में दो दो बड़े बड़े प्रॉपर्टीज आपने खरीद ली जिसकी कीमत करोड़ों में है, ये पैसा कहां से आया? सीए को बुलाया गया, सीए ने कहा कि उन लोन ले लिया गया था। बहुत सारी बहानेबाजी हो रही है। और तो और मुझे याद आ रहा है ये मुंबई पुलिस की तरफ से यही अभिषेक त्रिमुखे जिसके संपर्क में Rhea Chakraborty थी, उसने ये बयान दिया था कि नहीं, पैसा कोई ट्रांसफर नहीं किया गया। ये मुंबई पुलिस का बयान है कि Rhea Chakraborty के अकाउंट में सुशांत के अकाउंट से कोई पैसा नहीं गया है। लेकिन ईडी से खबर आ रही है कि ये बहुत शातिर और चालबाज किस्म के लोग हैं। इन्होंने वो जो दो तीन कंपनियां बनाई हैं जिसमें Rhea Chakraborty और उसका भाई डायरेक्टर है, पैसा सुशांत के अकाउंट से उस कंपनी में गया और उस कंपनी से पैसा सिफन ऑफ किया गया है। वहां से फिर ये लोग लूट मचाने में जुटे हुए थे। तो कहने का मतलब ये है कि Rhea Chakraborty की सारी चालाकी, Rhea Chakraborty की लीगल टीम ईडी के सामने घुटने टेक चुकी है और कई सारे सवाल पूछे गए हैं जिसका जवाब Rhea Chakraborty सही सही नहीं दे पाई है। जो उसके भाई ने जवाब दिया, जो उसके फादर की तरफ से जवाब आ रहा है, जो उसके सेक्रेटरी की तरफ से जवाब आ रहा है, उसमें कई विरोधाभास है और इसमें वो अब बुरी तरीके से उलझ गई है। लेकिन कई लोग ये पूछ रहे हैं कि ये तो जो इन्वेस्टिगेशन ईडी का चल रहा है उससे ये कैसे पता चलेगा कि सुशांत ने आत्महत्या की या हत्या। दरअसल Rhea Chakraborty के घर की खरीदारी से, कंपनी से सुशांत की मौत का क्या रिश्ता है, कई लोग इस तरह के सवाल पूछ रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं, ये एक प्रोसीजरल मसला है, क्योंकि ये पूरे इशू को मुंबई पुलिस, महाराष्ट्र की सरकार अपने हाथ से बाहर नहीं जाने देना चाह रही थी और शुरुआत में ऐसा लग रहा था कि ये लोग अपनी साजिश में कामयाब हो जाएंगे, इस मौत के ऊपर पर्दा डालने में सफल हो जाएंगे। तो केंद्र सरकार अपनी ऐसी एजेंसी जिसके ऊपर महाराष्ट्र सरकार का कोई अख्तियार नहीं है, कोई अधिकार नहीं है, उसको इसके पीछे लगाया गया था कि ताकि एक फुट होल इस पूरे जांच में मिल सके। लेकिन अब जब सीबीआई ने काम अपना शुरू कर दिया है, जब एफआईआर लॉन्च कर दिया गया है, तो एक तो मसला ये जो पैसे के लेन देन की है वो तो अलग चलेगी ही, लेकिन मौत की वजह क्या है? क्या सुशांत को मारा गया, क्या सुशांत के साथ जोर जबरदस्ती हुई या उसने आत्महत्या की, इसकी तहकीकात अब सीबीआई करेगी। ये ईडी का जांच अलग है, सीबीआई की जांच अलग है। सीबीआई ने क्या किया है? सीबीआई के पास अब वो 70 पेज का इन्वेस्टिगेशन, वो पूरी रिपोर्ट जो बिहार पुलिस ने मुंबई जाकर के वो सबूतों को इकट्ठा किया था, उसको सीबीआई को सौंप दिया गया है। और इसके साथ ही सीबीआई ने अपने FIR में 6 लोगों को, चूंकि ये कंप्लेन सिर्फ आर्थिक मसले को लेकर के था, तो उसे एक FIR में कन्वर्ट किया गया है और सीबीआई ने FIR दर्ज कर लिया है। और अब सीबीआई इन सारे चीजों को फिर से खंगालना शुरू करेगी, मौत के एक एक चीज को खंगालना शुरू करेगी। और जो हमारे पास जानकारी है कि जो सीबीआई ने इस जांच के लिए जो टीम बनाई है उसे कहते हैं इलीट एसआईटी, और ये स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम जो इलीट है वो Disha Salian से इस केस को जोड़ करके इन्वेस्टिगेशन करने वाली है। कहने का मतलब यह है कि जो सवाल सोशल मीडिया में ने उठाया, जो सवाल मीडिया ने उठाया और जो सवाल मुंबई की पुलिस और उद्धव ठाकरे की सरकार ने भुला दिया, उसे छिपाने की कोशिश में लगे हुए थे, वो साजिश अब फेल हो गई है। और अब सबकी नजर सुप्रीम कोर्ट की तरफ है और सुप्रीम कोर्ट ने इस केस की सुनवाई के लिए आप ये समझ लें कि 17 तारीख के आसपास इसकी सुनवाई होगी और इस दौरान कई सारे डेवलपमेंट्स भी हो जाएंगे। जैसे सुप्रीम कोर्ट के अंदर बिहार पुलिस ने अपना एक हलफनामा दायर कर दिया है और ये जो 17 तारीख तक सीबीआई जो जांच करेगी, सीबीआई भी अपनी तरफ से इस जांच का एक खाका सुप्रीम कोर्ट में रखेगी। और सबसे मजेदार बात यह है कि बिहार पुलिस ने जो अपने हलफनामा में और जो सबूत के साथ जो सुप्रीम कोर्ट में जो दस्तावेज उन्होंने जमा किए हैं, उसमें उन्होंने ये माना है कि चूंकि ये मसला मनी ट्रांजैक्शंस का है और ये कई सारे राज्यों से जुड़ा हुआ है। ये बात हमने एक महीने पहले ही इस बात को Capital TV में कहा था कि चूंकि ये मसला फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन का है कि जो अलग-अलग राज्यों में कंपनी, डायरेक्टर, सारी चीजें जो कई सारे राज्यों से इसका ताल्लुकात है, इसलिए बिहार पुलिस ने भी इस केस को सीबीआई द्वारा जांच की जाए इसकी मांग की है। कहने का मतलब यह है कि सीबीआई इनके पीछे पड़ी है, ईडी इनकी कब्र को खोदने में, इनकी जड़ों को खोदने में लगी हुई है और सुप्रीम कोर्ट पहले से ही इनकी गतिविधियों से पूरी तरह से नाराज है। लेकिन ये सारी कानूनी दांव पेच तो अपनी जगह चल रही है। इस बीच एक खबर ये आई है कि वो चाबी बनाने वाला जो सुशांत के कमरे की डुप्लीकेट चाबी गायब हो गई, ये थ्योरी जो उसके दोस्तों ने दी, जो लोग उस घर में मौजूद थे, कि वो चाबी बनाने वाला आया जिसने उस दरवाजे को तोड़ा और वापस चला गया, वो अब मीडिया के सामने आ गया है और उसने सारी सारी बातें, क्योंकि वो अब सामने आ गया है तो इसे सीबीआई के पास सारे सवालों का जवाब भी देना पड़ेगा, क्योंकि जिस तरह की बातें ये सिद्धार्थ पिठानी अलग-अलग चैनलों पे अलग-अलग तरह की कहानी बता रहा है कि दो घंटे वेट करने के बाद इसने उस की मेकर को बुलाया, की मेकर आया, दरवाजे को तोड़ा, लेकिन दरवाजे के अंदर क्या है वो की मेकर ने नहीं देखा। ये अपने आप में एक बहुत बड़ा विरोधाभास है और ऐसा लग रहा है कि ये सारे लोगों को, ये जितने भी लोग टेलीविजन चैनल पे आ रहे हैं, कोई रिया का मैनेजर बनके, तो कोई सुशांत का दोस्त बनके, तो कोई सुशांत, ये सब के सब इस बॉलीवुड गैंग के द्वारा पढ़ाए गए वो तोते की तरह उस एक ही कहानी को टेलीविजन के सामने उगल रहे हैं। लेकिन जब सीबीआई इनसे सवाल जवाब करेगी, ये पाँच मिनट तक अपनी थ्योरी पे, ये जो कहानी ये जो गढ़ रहे हैं उस पे वो टिक नहीं पाएंगे। Rhea Chakraborty के लिए आज बहुत बड़ा झटके का दिन था, क्योंकि अब Rhea Chakraborty की गिरफ्तारी बिल्कुल इसको कह सकते हैं उसकी वक्त, उसका वक्त आ गया है कि जब वो सलाखों के पीछे रहेगी, जिसके लिए वो लगातार बचने की कोशिश कर रही थी। क्या जेल जाने के डर से Rhea Chakraborty सारे राज को उगलने वाली है? क्या वो सच बताने वाली है? क्या सुशांत की मौत के ऊपर जो एक जो रहस्य बना हुआ है, जो पर्दा डालने की कोशिश की गई है, क्या वो उसे हटाएगी? अगर नहीं हटाएगी तो वो जेल जाएगी। अगर जेल से उसे बचना होगा तो क्या वो Disha Salian की पार्टी में कौन-कौन लोग मौजूद थे, उसकी मौत की कहानी क्या है, सुशांत और रिया में झगड़ा क्यों हुआ था, उसका Disha Salian से क्या लेना देना था, क्या ये सारे राज Rhea Chakraborty खोलेगी? अगर नहीं खोलती है तो मुसीबत में फंसेगी, क्योंकि अब ये केस सीबीआई के पास है, ईडी के पास है। महाराष्ट्र का कोई भी नेता, कोई भी मुख्यमंत्री, कोई भी फिल्म इंडस्ट्री का बड़ा डायरेक्टर अब उसकी मदद नहीं कर पाएगा। हमारी नज़र इस खबर पे बनी हुई है। आप देखते रहिए Capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।